Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं exercise 10.3 का question number 3 देखते हैं क्या है Reduce the following equation into normal form हमारे पास एक equation given है उसको normal form में convert करना है Find their perpendicular distance from the origin Origin से उसका perpendicular distance find out करना है And angle between the perpendicular and the positive x-axis और perpendicular जो हमारा draw होगा उसके और x-axis के बीच का angle हमने भी ये भी हमने find out करना है अब सबसे पहले हम देखेंगे कि normal form की equation होती क्या है हमारी वो होती है x cos omega प्लस y sin omega h equal to p के equal यही होती है normal form की equation अब इसके अंदर omega तो हमारा angle होता है जो perpendicular और x-axis के साथ बनता है और p गया होता है perpendicular distance means हमें p और omega की value find out करनी है ठीक है अब यहाँ पे सबसे main important बात क्याती है हमेशा जो भी हमारी ये normal form की equation होगी इसके अंदर p जो होगा वो क्या होगा positive always positive होगा दूसरा omega की value जो होगी cos के साथ भी sign के साथ भी हमेशा equal होगी ये 30 degree है तो ये भी 30 होगा ये 60 है तो ये भी 60 ऐसा नहीं होगा कि ये 30 और ये 60 हो जाए समझ में आगी दोनों बात clear है अब चलिए अपने question पे चलते है हमारे पास जो equation given है x minus root 3y plus 8 equal to 0 तो यहाँ पे क्या करेंगे हम x minus root 3y x और y वाली term तो एक तरफ रखनी है constant term एक तरफ तो 8 को क्या करेंगे हम ले जाएंगे right side तो ये क्या होगा minus 8 अब mind में बात आती है कि p तो भई positive होना चाहिए बट यहाँ पे negative आ रहा है तो हम क्या करेंगे इस equation के sign change कर लेंगे या फिर इस पूरी equation को minus से multiply कर देंगे तो equation क्या बज़ जाएगी minus x plus में root 3y is equal to 8 ठीक है अब यहाँ पे देखो अगर मैं बात करूँ इसको compare करता हूँ x cos omega plus y sin omega से x तो हमारा यहाँ पे है cos omega किसके equal हो जाएगा minus 1 के ठीक है angle आ जाएगा हमारा sin omega को compare करता हूँ में root 3 से तो sin की value तो root 3 किसी angle पे होती नहीं है तो हम यहाँ पे angle find out नहीं कर सकते तो हमें क्या करना पड़ेगा हम क्या करेंगे इसको divide by under root a square plus b square पूरी equation को क्या करेंगे under root a square plus b square से divide कर लेंगे अब यह under root a square plus b square a और b की value कहां से आएगी वो देखेंगे इसको compare कर लो किससे ax plus by is equal to c से a की value क्या हो जाएगी यहाँ पे minus 1 b की value क्या हो जाएगी root 3 put कर लो under root minus 1 का square plus under root 3 का square तो क्या जाएगा यहाँ पे under root minus 1 का square 1 square से root cancel तो 3 3 plus 4 4 का root क्या हो जाएगा हमारा 2 2 से इस equation को क्या कर लो divide तो देखो यहाँ पे क्या आगया minus का 1 by 2 x plus में root 3 by 2 y is equal to 8 by 2 करेंगे तो क्या हो जाएगा 4 clear है यह चीज समझ में आ गई होगी आपको हर एक question में इसी तरीके से आपको concept लेके चलना है अगर हमें normal form में change करना हो तो अब यहाँ पे देखो हमारा क्या है minus का 1 by 2 minus को बाहर रखो यहाँ पे इसको compare करो x cos omega है तो cos की कितने angle पे 1 by 2 value होती है cos 60 पे तो इसको क्या लिख सकता हूँ मैं cos 60 x कोई problem नहीं root 3 by 2 y तो y sin omega sin omega sin कितने पे होती है sin 60 sin 60 into y is equal to p है हमारा p की जंगा यहाँ पे क्या लिख सकते है 4 यह है हमारी value perpendicular distance की value आगी value अब इसको देखो यहाँ से और इस equation को compare करके y sin omega ठीक है भई p की value ठीक है 4 आगई हमारी x cos omega यहाँ पे positive है यहाँ पे क्या है negative तो यहाँ पे थोड़ी सी गड़वड है हमारी हमें क्या करना पड़ेगा इसको भी positive बनाना पड़ेगा तब ही हम compare कर सकते हैं तब ही हम angle की value find out कर सकते हैं तो कैसे करेंगे हमें cos की value क्या चाहिए negative होना चाहिए और sign क्या है हमारा positive हम quadrant देखेंगे कि कौन से quadrant में cos negative और sign positive होता है तब हम क्या कर सकते हैं इसको negative को positive बना सकते हैं कैसे बनाएंगे ध्यान से देखो इस तरीके से quadrant होते हैं यह क्या होता है after school to college इसमें all positive होते हैं सारे के सारे positive बट हमें तो cos negative और sign positive चाहिए तो इसको तो हम use नहीं करेंगे second quadrant में आज़ाओ क्या है sign sign का उल्टा क्या होता है cosecant sign तो positive होता है और other जो angle होते है negative होते है तो भई sign positive और cos negative चाहिए था मुझे तो हमारा ये कौन सा quadrant है second तो बस second quadrant की ही requirement है हमे अब क्या करना है यहाँ पे वही चीज द्यान से सुनो ये जो angle है ये कहा से कहा है हमारा 90 degree से लेके 180 degree तक हमें जो अपना angle है वो 90 degree से 180 के बीच में रखना है तब ही हमारा cos negative और sign positive हो सकता है 60 तो अब रहेगा नहीं क्योंकि 60 वाले में तो सारे के सारे positive होते हैं में तो negative value मिल ही नहीं रही तो हमें क्या करना है cos को negative और sign को positive बनाना है तो वो कौन से quadrant में possible है second में तो हम यहाँ पे देखो minus के cos 60 को क्या लिख सकता हूँ मैं cos of 180 minus 60 लिख सकता हूँ या नहीं लिख सकता हूँ 180 में से 60 सब्ट्रेक्ट करूँगा तो cos को कौन से quadrant पे रहेगा 180 में से 60 सब्ट्रेक्ट किया तो second में cos क्या होता है negative तो minus cos 60 के equally तो होगा 10th class में हमने trigonometry में अंदर किया था देखो 180 पे तो change नहीं होता cos का cos रहेगा और 60 डिगरी 180 माइनस 60 डिगरी कौन से quadrant में आ रहा है second में cos negative तो minus का cos 60 डिगरी तो मतलब minus cos 60 को मैं cos of 180 minus 60 write down कर सकता हूँ बन गया ना positive बना या नहीं बना बस यहीं चीज बनानी सिखनी है आपको तो यहाँ पे हमारा जो हो गया यह इसको क्या लिख सकते हम cos of 180 minus 60 into x plus में sin 60 है इसको भी क्या लिख सकता हूँ मैं sin 180 minus 60 sin 180 minus 60 into y is equal to क्या है 4k अब आपके mind में आएगा सर साइन को 180 minus 60 क्यों लिखा क्योंकि यह तो already positive था बट मैंने अभी अभी आपको बताया था starting में कि angle जो हैं दोनों के दोनों सेम होने चीए अब sin 180 minus 60 करके देखो आप एक बार sin 180 minus 60 change नहीं होगा 180 पे तो sin का sign रहेगा 180 में से 60 का है कौन से equivalent में आ रहा है second में second में sin positive होता है तो यह किसके equal आ गया sin 180 minus 60 sin 60 के equal ही तो होता है तो मैं sin 60 को sin 180 minus 60 लिख सकता हूँ तो यहाँ पे angle देखो क्या आ गया course of 180 में से 60 क्या आ गया 120 degree into x plus में sin of 120 degree into y is equal to 4 आ गई नहीं वही standard form x course omega plus y sin omega is equal to p अब comparison कर लो यहाँ पे लिख देंगे हम p जो है perpendicular distance कितना आ गया 4 और angle जो है हमारा omega is equal to क्या आ गया 120 degree this is the answer I hope आपको समझ में आ गया है किस तरिक्ये से करना है कोई भी doubt लगे तो हम मुझे comment कर सकते हैं otherwise second और third part इसका करेंगे वहाँ से और अच्छे से clear हो जाएगा next देखते हैं इसका second part second part के अंदर हमें given है y minus 2 equal to 0 ठीक है तो यहाँ पे देखो y minus 2 equal to 0 है तो y is equal to किस के आ गया 2 के x की term नहीं है यहाँ पे तो हम क्या कर लेंगे इसको 0x plus y is equal to 2 1 into y लिख सकता हूं मैं क्यों लिखा देखो इसको compare करेंगे हम किस से x cos omega plus y sin omega is equal to p से y तो हमारा एज इटी जै sin omega का comparison 1 से होगा x है हमारा cos omega का comparison 0 से होगा अब यहाँ पे हमारे पास बिल्कुल simple है cos omega 0 कितने पे होता है हमारा 90 degree पे sin omega 1 कितने पे होता है 90 degree पे तो इसको क्या लिख सकता हूं मैं ध्यान से देखो यहाँ पे 0 को cos 90 x plus में 1 को क्या लिख सकता हूं sin 90 y is equal to 2 अब comparison कर लो यहाँ पे x का comparison x से angle का comparison करेंगे तो theta is equal to angle जो आगया हमारा omega equal to क्या आगया 90 degree और p जो आगया perpendicular distance वो कितना आगया 2 यह बड़ा simple कि उस चन था क्योंकि यहाँ पे direct value हमें मिल रही है 0 cos omega 0 कितने पे होता है 90 degree पे देखो ऐसे भी find out कर सकते हो cos omega को compare किया 0 से sin omega को compare किया 1 से ठीक है अब यहाँ पे देखो cos omega equal to 0 कितने पे होता है हमारा cos 90 sin omega equal to 1 कितने पे होता है sin 90 sin cancel cos से cos cancel omega की value 90 degree आगी दोनों केस में angle सेम होना चाहिए आगया दोनों positive भी है बस हो गया comparison P की perpendicular distance की value भी आगी omega की value भी आगी clear है ना next देखते हैं इसका third part third part के अंदर हमें given है x minus y equal to 4 ठीक है अब यहाँ पे देखो x minus y equal to 4 अगर इसको मैं comparison करने लग जाओ कि say x cos omega plus y sin omega is equal to P से तो हमारा देखो cos omega equal to यहाँ पे क्या मन जाएगा 1 यहाँ पे भी 1 cos omega क्या होना चाहिए हमारा 1 होना चाहिए और sin omega क्या होना चाहिए minus 1 तो अगर हम comparison करके angle की value find out करेंगे ना तो same angle हमें यहाँ पे नहीं मिलेंगे omega की value same नहीं मिलेंगी तो हम क्या करेंगे यहाँ पे वही divide by divide by किसे under root A square plus B square से A की value 1 B की value minus 1 तो क्या आजाएगा यहाँ पे under root 1 का square plus में minus 1 का square means क्या आगया under root 2 तो यहाँ पे क्या आजाएगा हमारा x by 1 by root 2 into x minus में 1 by root 2 into y is equal to 4 by root 2 कर दी पूरी equation को root 2 से divide कर लिया अब इसको compare कर लो यहाँ पे तो यहाँ पे क्या आजाएगा हमारा x cos omega plus में y sin omega is equal to P ठीक है अब यहाँ पे चलो इस वाली form पे 1 by root 2 1 by root 2 cos की कितने पे value होती है pi by 4 पे होती है means 45 degree पे तो यहाँ पे क्या आजाएगा इसको मैं क्या लिख सकता हूँ cos pi by 4 into x लिख दिया मैंने उस वाली term को minus का sin यहाँ पे 1 by root 2 sin पे कितनी होती है sin pi by 4 4 into y is equal to क्या है हमारा 4 by root 2 अब देखो इसको compare करो यह थो positive है यह भी positive ठीक है यह negative आ गया यहाँ पे हमें चीए क्या positive तो हमें यह देखना पड़ेगा कौन से quadrant में हमारा sign negative होता है और cause positive होता है बस यह काम है देखो after school to college cause क्या चीए positive cause positive कौन से वाले में है fourth में cause positive और sign negative होते हैं हमारे यह कौन सा quadrant आ गया fourth quadrant clear है या नहीं है अब यहाँ पे देखो यह क्या होता है 0 degree से 90, 90 से 180, 180 से 270 से 360 degree अब हमें जो यह angle लिखने है वो क्या करने है 360 में से subtract करके लिखने है 360 मतलब 2 pi 360 मतलब क्या है 2 pi तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम cause of 2 pi minus pi by 4 into x और यहाँ पे क्या आजाएगा positive sign आजाएगा अब इसको क्या लिखेंगे sign of 2 pi minus pi by 4 into y is equal to 4 by root 2 को अगर मैं break करूँ 4 को 2 into 2 कर सकता हूँ और 2 को क्या कर सकता हूँ root 2 into root 2 upon में root 2 cancel हो गया तो यहाँ पे क्या आ गया ध्यान से देखो cos of 2 pi minus pi by 4 करूँगा तो 4 to jay it 8 में 7 गया तो 7 pi by 4 x plus में sign of यहाँ पे भी क्या जाएगा 7 pi by 4 y is equal to 2 root 2 बन गई positive form बस यह चीज़ ध्यान रखनी है आपको कि यहाँ पे अगर negative positive आता है ना angle में तो वो देख लो कि यहाँ पे negative आया तो sign negative और cos positive कौन से में होता है इसमें आ गया हमारा fourth में तो यहाँ पे जो इसका angle खतम होता है 360 उसमें से उस angle को subtract कर गे लिए लो positive form बन जाएगी बस यह चीज़ ध्यान रखनी है ठीक है अब यहाँ पे देखो comparison करेंगे तो हमारा angle जो आ जाएगा वो क्या आ जाएगा omega is equal to क्या आ गया 7 pi by 4 और हमारा perpendicular distance क्या आ जाएगा 2 root 2 this is the answer I hope आपको समझ में आ गया question थोड़ा सा difficult question है थोड़ा सा दिम्याग लगाना पड़ेगा concept दो बार करोगे न हो जाएगा clear ठीक है main चीज आपको ये समझनी है इसका comparison की negative आ रहा है तो उसका हमें positive कौन से angle पे बनेगा कैसे हम quadrant को choose करें अब इसको positive बनाना था हमने तो 360 में से fourth quadrant में पहुँचा के हम इसको sign को negative को उसको positive कर सकते हैं तो ये आ गया हमारा fourth quadrant तो 360 में से इन angle को क्या कर लो subtract बस thank you students for watching this video thanks